Hello friends, welcome to my YouTube channel. हम लोगों ने Cloud Computing की प्लेलिस्ट, Cloud Computing की सीरीज़ स्टार्ट करी थी, जिसमें ये हमारा आज का सेकंड लेक्चर है सीरीज़ का। इससे पहले वाले लेक्चर में हमने बेसिकली Cloud Computing का इंट्रोडक्शन देखा था, जिसमें हमने देखा था Cloud Computing क्या होता है, कौन सी ये इवॉल्विंग टेक्नोलॉजी है आज की, उसके अंदर होस्टिंग देखी थी कि अगर हमें होस्ट करना होता है तो भाई हाँ कौन कौन सी उसके अंदर लेयर्स थी, जिसमें हमने देखा था इंफ्रास्ट्रक्चर, प्लेटफॉर्म एंड एप्लीकेशन होता है। Cloud Computing का हमने आर्किटेक्चर देखा था, जिसमें हमने देखा था कि हमारे कौन कौन से उसमें कंपोनेंट्स होते हैं, फ्रंट एंड होता है, बैक एंड होता है और हमारा बेसिकली कनेक्टिविटी का नेटवर्क होता है। ठीक है, आज के हमारे इस वीडियो का टॉपिक है benefits of Cloud Computing, benefits of cloud hosting, या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि मीन्स जो हम क्लाउड होस्ट करते हैं या जो हम Cloud Computing की टेक्नोलॉजी को यूज़ करते हैं कि आखिर इसका बेनिफिट क्या है, हम क्यों यूज़ करते हैं Cloud Computing को, क्या फ़ायदा मिलता है हमें, क्या बेनिफिट मिलता है, या आज के टाइम में एक सिंगल इंडिविजुअल से लेके बड़ी-बड़ी कंपनीज़ हमारे Cloud Computing टेक्नोलॉजी को क्यों इतना यूज़ कर रही हैं, क्यों इतना प्रेफर कर रही हैं, क्यों इतने इसमें पैसे खर्च कर रही हैं Cloud Computing technology and services को यूज़ करने के लिए। तो अगर हम बेनिफिट्स की बात करें तो सबसे पहला हमारे इसमें पॉइंट आता है दैट इज़ स्केलेबिलिटी। स्केलेबिलिटी का मतलब पहला बेनिफिट हमारा इसका क्या है, स्केलेबिलिटी। स्केलेबिलिटी क्या होता है, with cloud hosting it is easy to grow and shrink the number and size of servers based on the need. इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि अगर हम किसी एक इंडिविजुअल की बात ना करके हम किसी कंपनी की बात करते हैं, क्योंकि इंडिविजुअल में तो क्या है भाई, अगर मान लो मैं ही Cloud Computing की सर्विसेज को यूज़ कर रही हूँ, भाई मेरा रोल कितना होगा, ज़्यादा से ज़्यादा मैं क्या करूँगी, अपने इस चैनल के जो वीडियोज़ हैं उनको कहीं सेव करके रखना चाहूँगी कि हाँ भाई मेरे पास एक बैकअप को, अ, अपनी वीडियोज़ होनी चाहिए कहीं, या ज़्यादा से ज़्यादा जो मेरा कंटेंट है, जो मेरा मटेरियल है, पूरे अपने नोट्स हैं, मैं उनको सेव करके रखना चाहूँगी ज़्यादा से ज़्यादा। तो मेरा क्या है, हो सकता है ज़्यादा मेरी डिमांड ना हो, मेरी डिमांड फिक्स हो कि हाँ भाई मेरे को हर टाइम इतनी चाहिए सेव करने के लिए मेमोरी, तो मैं क्या करूँगी, मेरा तो इतना नीड ज़्यादा बढ़ेगा नहीं या कम नहीं होगा। बट अगर हम बड़ी-बड़ी कंपनीज़ की बात करते हैं, जैसे कि अमेज़ॉन है, गूगल है, कुछ भी कोई सी भी कंपनीज़ हैं, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है। अगर मैं इंस्टाग्राम की बात करती हूँ तो आजकल के टाइम में हम बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो उसमें क्या होता है, इंस्टाग्राम में जो हमारा इंस्टाग्राम की कंपनी है वो क्या करेगी, अपने जितने भी उन भाई आजकल यूज़र्स बहुत ही ज़्यादा रैपिडली बढ़ रहे हैं इंस्टा के, तो कंपनी क्या करती है जो इंस्टाग्राम की है वो अपने यूज़र्स की सारी डिटेल्स सेव करती है, उनकी सारी वीडियोज़, उनकी पोस्ट वगैरह सब सेव होती हैं। तो उनका क्या है, ये कोई भी बड़ी कंपनीज़ हैं उनके यूज़र्स बहुत ही तेज़ी से बढ़ रहे होते हैं, तो उन्हें क्या करना पड़ता है, अपने यूज़र्स की इन्फॉर्मेशन को, उनके डिटेल्स को, उनके काम को सेव करना पड़ता है। तो उन्हें क्या है, हो सकता है आज, हो सकता है आज किसी कंपनी के यूज़र्स बहुत ज़्यादा बढ़ गए, हो सकता है किसी दिन अचानक से कुछ कम हो गए किसी वजह से, तो उन्हें क्या है, ग्रो, अगर एकदम से उनका काम ग्रो हो रहा है किसी कंपनी का या एकदम से श्रिंक हो रहे हैं उनके नंबर या उनके साइज़ नीड, उनके यूजर्स जो है वो एकदम से श्रिंक हो रहे हैं या ग्रो हो रहे हैं, उन्हीं के बेसिस पे उनकी डिमांड बढ़ेगी या कम होगी। भाई हो सकता है किसी दिन उन्हें ज़्यादा स्टोरेज चाहिए, किसी दिन उन्हें कम सर्विसेज चाहिए। तो जब हम अपनी डिमांड के बेसिस पे बहुत ही ईजीली अपने सर्विसेज के सर्वर्स के नंबर को बढ़ा सकें या कम कर सकें। भाई अगर हम नॉर्मली खुद से ये काम कर रहे हैं तो हमारे लिए बहुत मुश्किल है। क्यों? हो सकता है भाई एक दिन बहुत ज़्यादा नीड थी सर्वर्स की, हमने एक्सपेंसेस काफ़ी ज़्यादा खर्च करे, उसमें काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंडिचर आया, पता चली कुछ ही दिनों बाद हमें ज़रूरत नहीं है तो वो सारे क्या हो गए, बेकार हो गए। इन सब में काफ़ी ज़्यादा खर्चा है, उनकी मेंटेनेंस वगैरह बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है। बट Cloud Computing अगर हमें यूज़ करते हैं तो हमें क्या करना होता है, हम सिंपली क्लाउड प्रोवाइडर को कहेंगे कि भाई आज हमें इतने की नीड है, वो क्या करेगा, खुद से पूरा मेंटेनेंस करेगा, बस हमें उसके अकॉर्डिंग उसे मनी देनी होगी कि अच्छा भाई आज इतने पैसे चाहिए, लो आप ले लो, हमारे को इतना दे दो। अगर मान लो हमें अगले ही दिन कम चाहिए तो हम क्या करेंगे, सिर्फ क्लाउड प्रोवाइडर से कहेंगे कि भाई आज हमें इतने चाहिए, हमारे इतने कम कर दो। वो क्या करेगा, सिंपली कम कर देगा। सारी मेंटेनेंस उसकी जिम्मेदारी है, सिक्योरिटी, स्टोरेज मेंटेन सब वो करेगा, बस हमें क्या करना है, हमें उसके हिसाब से अपने पैसे कम कर देने हैं। तो ये सारी सर्विसेज कौन प्रोवाइड कराएगा, क्लाउड प्रोवाइडर। हमें खुद से मेंटेनेंस नहीं करना पड़ेगा। स्केलेबिलिटी का पूरा जिम्मा किसका होगा, क्लाउड प्रोवाइडर का। This ability to alter plans due to fluctuation in business size and needs is a super benefit of cloud computing, especially when experiencing a sudden growth in demand. वही वाली बात है कि अचानक से अगर हमारी ग्रोथ बढ़ गई है, अचानक से हमारी नीड बढ़ जाएगी, तो हम क्या सिंपली क्लाउड प्रोवाइडर से कहेंगे सारी जिम्मेदारी उसकी है, वो खुद से एक्सपेंड करके देगा हमें, हमें कुछ नहीं करना पड़ेगा। तो ये सबसे ज़्यादा बड़ा बेनिफिट होता है हमारे Cloud Computing का। दूसरा क्या है, इंस्टेंट। इंस्टेंट मतलब whatever you want is instantly available in the cloud. Means हमें अचानक से कुछ चाहिए, अचानक से किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ जाती है, चाहे वो हमारे सर्विसेज हो, चाहे वो हमारी सिक्योरिटी हो, चाहे वो हमारी मेंटेनेंस हो, चाहे वो एक्सेसिबिलिटी हो, कुछ भी हो, हमें क्या करता है Cloud Computing इंस्टेंटली प्रोवाइड करा देता है वो चीज़। हमें किसी कोई सी फाइल इंस्टेंटली चाहिए, हमें हम बस उससे कहेंगे, वो हमें इंस्टेंटली वो वाली चीज़ ला के दे देगा। हम कह रहे हैं हमें ये वाला सर्वर चाहिए वर्किंग के लिए, वो हमें इंस्टेंटली प्रोवाइड करके दे देता है। तो Cloud Computing का ये दूसरा बेनिफिट है कि हमें इंस्टेंटली सारी चीज़ें मिल जाती हैं जो भी हमें चाहिए होती हैं। तीसरा है सेव मनी। सेव मनी अब हम क्यों कह रहे हैं भाई, मनी तो हमें फिर भी देनी पड़ रही है क्लाउड प्रोवाइडर को, बट सेव मनी का यहाँ पे मतलब है an advantage of cloud computing is the reduction in hardware cost. Instead of purchasing in house equipments, hardware needs are left to the vendor.
For companies that are growing rapidly, new hardware can be large, expensive and inconvenient. Cloud computing alleviates these issues because resources can be acquired quickly and easily. Even better, cost of repairing or replacing equipment is passed to the vendors. पढ़ के समझ आ रहा है बहुत ही इजीली। इसका मतलब क्या है, वही जैसे अभी मैंने आपसे बोला, अगर हमारी डिमांड अचानक से बढ़ती है तो हमें क्या चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा हार्डवेयर्स की ज़रूरत पड़ती है, सर्वर्स की ज़रूरत पड़ती है, स्टोरेज डिवाइसेस की ज़रूरत पड़ती है। अब वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं। लेट से हमें एक दिन ज़रूरत पड़ गई, चलो हमने एक्सपेंसिव हैं, हमने ख़रीद भी लिए, पता चली अगले ही एक हफ्ते बाद हमें उनकी ज़रूरत नहीं है तो वो तो वेस्ट हो गए, हमें उन्हें हटाना ही हटाना पड़ेगा। तो हम क्या करते हैं, इसीलिए हमें क्या होता है यहाँ पे जब हमें नीड होती है, नीड नहीं होती, हम हटा सकते हैं, हम दे सकते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाता है, हमें उन एक्सपेंसेस से हम बच जाते हैं। या फिर अगर हमें रिप्लेस करने पड़ते हैं, लेट से कुछ खराबी आ गई, रिप्लेस करने की ज़रूरत पड़ गई, तो Cloud Computing में हमारी वो सारी दिक्कतें बच गई, हमें कुछ नहीं करना पड़ेगा। कुछ भी दिक्कत हम क्लाउड प्रोवाइडर से कहेंगे, वो खुद रिप्लेस करेगा, खुद प्रोवाइड कराएगा हमें, हमें कुछ नहीं करना चाहिए। हमारी हार्डवेयर कॉस्ट है भाई, हार्डवेयर्स को कनेक्ट करने के लिए वायर्स चाहिए, वो सारी कॉस्ट हमारी बच जाती हैं इस Cloud Computing में। हमें कुछ भी ध्यान नहीं रखना पड़ता, ये सारा ज़िम्मा किसका होता है, क्लाउड प्रोवाइडर का। हमें सिर्फ क्या करना है, हमें उसे एक बार मनी देनी है कि हाँ भाई ठीक है, अभी तुमने हटा दिया, ये लो मनी, नहीं हटाया तो ये लो मनी, बस हमें कुछ भी नहीं करना। सारी मेंटेनेंस, हार्डवेयर कॉस्ट वगैरह हमारी सब कुछ बच जाती है हमारी क्लाउड प्रोवाइडर में। तो ये था हमारा थर्ड बेनिफिट। हमारे इसी में फोर्थ बेनिफिट आता है, दैट इज़ रिलायबिलिटी। रिलायबिलिटी क्या होता है, basically if one server goes offline it will have no effect on availability as the virtual servers will continue to pull resources from the remaining network of servers. Basically इसका मतलब क्या होता है, हमारा Cloud Computing में एक चीज़ और क्या होती है कि हमारा जो काम स्टोर होता है, मैंने बताया था कि इंटरनेट पे रिमोट सर्वर्स पे स्टोर होता है, बट इसमें क्या होता है, हमारा एक ही कंटेंट एक जगह पे ना स्टोर होकर कई सारी जगह पर स्टोर होता है। मीन्स रिमोट सर्वर वन है, रिमोट सर्वर टू है, रिमोट सर्वर थ्री है, इस तरीके से काफ़ी काफ़ी जगह हमारे एक ही कंटेंट कई जगह पर स्टोर होता है। इससे बेनिफिट क्या होता है कि अगर हमारे एक जगह में कोई दिक्कत आ गई, एक जगह का सर्वर अगर हमारा ऑफलाइन चला गया या डाउन हो गया, तो हम क्या कर सकते हैं, हम अपने दूस हमारा क्लाउड प्रोवाइडर क्या करेगा, अगर हमने किसी पर्टिकुलर टाइम पे अपना कोई काम मांगा उससे कि भाई हमें ये प्रोवाइड करा दो इस समय, हमारा अगर एक तरफ का डाउन हो गया तो वो क्या करेगा, दूसरी जगह से उठा के हमें वो प्रोवाइड करा देगा। रिलायबल है, मीन्स अगर एक तरफ का हमारा गायब हो गया या एक तरफ को दिक्कत आ गई कनेक्टिविटी में, तो वो हमारा दूसरी जगह से प्रोवाइड करा देता है हमारा हमारे को काम उसी टाइम पे जिस समय पे हमें चाहिए।
ये होता है हमारा रिलायबिलिटी। मीन्स काफ़ी सारे वर्चुअल सर्वर्स वो क्रिएट करके रखता है कि अगर हमारा एक सर्वर डाउन हो गया तो हमारे दूसरे सर्वर्स इजीली वर्क करते रहते हैं, अवेलेबल रहते हैं। नेक्स्ट बेनिफिट आता है हमारा फिजिकल सिक्योरिटी। फिजिकल सिक्योरिटी क्या है? Underlying physical servers are still housed within data centers and so benefit from the security measures. Means भाई जाहिर सी बात है आज के टाइम में हमारा कंटेंट इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, हम नहीं चाहते कि हमारा कंटेंट किसी दूसरे के साथ शेयर हो। हम नहीं चाहते कि वो हैक हो, वो लीक हो किसी भी हैकर के थ्रू या किसी कंपनी में वो हमारा लीक हो जाए, किसी दूसरे पर्सन के पास पहुंच जाए। तो हम सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा चाहते हैं। हमें कहीं ना कहीं रिस्क होता है कि भाई क्योंकि हम क्लाउड में क्या कर रहे हैं, किसी थर्ड पार्टी को अपना कंटेंट शेयर कर रहे हैं। बट क्लाउड प्रोवाइडिंग के साथ जब हम डील करते हैं क्लाउड प्रोवाइडर्स के साथ, तो वो हमें ये एश्योर करते हैं कि भाई हमारा कंटेंट कहीं भी लीक नहीं हुआ। भाई जाहिर सी बात है अगर सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं करेंगे तो क्यों हम उनके पास जाएंगे, हम किसी दूसरे क्लाउड प्रोवाइडर को ढूंढेंगे। और कोई भी एक पर्टिकुलर क्लाउड प्रोवाइडर ये नहीं चाहेगा चाहेगा कि हम उसके पास ना स्टोर करा के किसी दूसरे को दें, भाई उसका भी तो लॉस होगा ना, उसे भी तो सर्विसेज प्रोवाइड कराना चाहता है, वो भी वो भी तो अर्निंग चाहता है। तो क्लाउड प्रोवाइडर्स हमें ये सिक्योरिटी प्रोवाइड कराते हैं, वो एश्योर करते हैं कि जो भी हम कम कंटेंट अपना उनके पास शेयर कर रहे हैं, उनको सेव करवा रहे हैं, वो किसी भी हाल में हमारे कंटेंट को किसी दूसरे को लीक ना होने दें। इसी के लिए होते हैं ना वेरिफिकेशंस वगैरह वो देते हैं हमें कि हाँ भाई आप जब भी एक्सेस कर सकते हो, जब आप मोबाइल नंबर ओ टी पीज़ के थ्रू वेरीफाई करते हो। ये तो एक हमारा बेनिफिट क्या है कि वो हमें सिक्योरिटी प्रोवाइड कराते हैं पूरी। नेक्स्ट हमारा लास्ट आता है एक आउटसोर्स मैनेजमेंट। आउटसोर्स मैनेजमेंट में क्या है, when you are managing the business someone else manages your computing infrastructure. जाहिर सी बात है जब हम cloud computing का यूज़ करते हैं तो इंफ्रास्ट्रक्चर है, हमारे डेटा है, सब कुछ कौन मैनेज कर रहा है, कोई थर्ड पार्टी मैनेज कर रही होती है, हम नहीं मैनेज करते। हम तो क्या करते हैं, सीधा उन्हें कंटेंट दे देते हैं, हम उसे एक्सेस कर सकते हैं, हम उसे मॉडिफाई कर सकते हैं। स्टोरिंग की, सिक्योरिटी की, मैनेजिंग की जिम्मेदारी सब किसकी होती है, क्लाउड प्रोवाइडर्स की। So you do not need to worry about management as well as upgradation. Means ये सब कौन देखता है कि भाई हमारा जो डेटा है वो प्रॉपरली मैनेज हो रहा है या नहीं हो रहा है, टाइम टू टाइम मेंटेन हो रहा है या नहीं हो रहा, अपडेशंस आते रहते हैं वो सब प्रॉपरली हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। तो ये सब काम किसका होता है, क्लाउड प्रोवाइडर्स का। हमें नहीं देखना होता मेंटेनेंस, मैनेजेबिलिटी, हम सिर्फ क्या करेंगे, अपने डेटा को देंगे स्टोर करने के लिए और सिर्फ उन्हें मनी प्रोवाइड कराएंगे कि हाँ भाई आप हमारे डेटा को मेंटेन कर रहे हो, सिक्योर कर रहे हो, स्टोर कर रहे हो, तो आप बस हमसे मनी ले लो, ये सारा काम आपका है, आपको देखना है कि आप प्रॉपरली कर रहे हो नहीं कर रहे हो। तो देखो इतने सारे बेनिफिट्स हमने पढ़े, तो जाहिर सी बात है भाई बड़ी बड़ी कंपनीज इन सब चीज़ों में क्यों ध्यान देना चाहेंगी, मेंटेनेबिलिटी में, स्टोरिंग में, सिक्योरिंग में। तो वो क्या करते हैं, क्लाउड प्रोवाइडर्स हायर करते हैं, क्लाउड प्रोवाइडर्स के साथ डील करते हैं, जिससे कि उन्हें इन सब चीज़ों में ध्यान ना देना पड़े, वो अपने और इम्पोर्टेंट वर्क्स में ध्यान दे सकें और वो इन क्लाउड प्रोवाइडर्स के साथ डील करते हैं, उनको ये सारा ज़िम्मा देते हैं। बस वो क्या करते हैं, डेटा प्रोवाइड कराते रहते हैं टाइम टू टाइम और मनी प्रोवाइड कराते हैं कि हाँ भाई तुम हमारा इतना सारा काम कर रहे हो तो उसके बदले में हम तुम्हें ये मनी दे रहे हैं, ये पैसे दे रहे हैं, ये चार्ज दे रहे हैं। तो ये था हमारे Cloud Computing के बेनिफिट्स। क्या क्या थे? सिक्योरिटी था, अवेलेबिलिटी था, एक्सेसिबिलिटी था, रिलायबिलिटी हो गया, फिजिकल सिक्योरिटी हो गया एंड आउटसोर्स मैनेजमेंट हो गया। तो ये था हमारे आज के इस वीडियो का कंटेंट कि हमारे Cloud Computing के क्या क्या बेनिफिट्स होते हैं, कैसे कैसे हमें मतलब हम क्यों यूज़ करते हैं Cloud Computing, क्यों हमारे लिए अच्छा है, बेनिफिटेड है। सो, ये था हमारी सेकंड वीडियो जिसमें हमने देखा बेनिफिट्स ऑफ Cloud Computing। पहली वीडियो भी ज़रूर देखिएगा जिसमें हमने Cloud Computing का इंट्रोडक्शन देखा था। आगे आने वाली वीडियोस में हम इनके एडवांटेजेस हैं, डिसएडवांटेजेस हैं, डिप्लॉयमेंट मॉडल्स हैं, ये सब पढ़ेंगे। आई होप ये क्लियर हुआ होगा, समझ में आया होगा। So thanks for watching my video.